हाँ तो भाई क्या हाल है आप सभी के? सभी अच्छे? चलो, तो जैसा कि आपको पता है हमने अपने चैप्टर नंबर सत्रह को स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। और चैप्टर नंबर जो सेवनटीन है उसका नाम आप सभी को पता ही है, श्वसन एवं गैसों का विनिमय, ठीक है भाई। तो ये है हमारा चैप्टर सेवनटीन, जिसके बारे में कल हमने बात की थी। और कल जो हमने यहाँ पर टॉपिक देखा वो ये देखा कि विभिन्न प्राणियों में कौन-कौन से श्वसन अंग होते हैं, ठीक है। और कल ही हमने अपना एक मुख्य टॉपिक स्टार्ट कर दिया था, मानव श्वसन तंत्र की संरचना कर दिया था भाई, मानव श्वसन तंत्र की संरचना है ना। तो मानव श्वसन तंत्र की जो संरचना है उसमें हमने क्या देखा कि श्वसन तंत्र को दो भागों में डिवाइड किया, एक तो था सहायक अंग और एक था मौलिक अंग, ठीक है। तो कल तक हम यहाँ बात कर चुके थे, तो आप हेडिंग लगाइए नंबर एक, सहायक अंग, हेडिंग लगाओ, ठीक है। लिखो इसमें अब ऐसे अंग जो श्वास को कार्यकारी अंग तक पहुंचाने के लिए केवल मार्ग का कार्य करें, सहायक श्वसन अंग कहलाते हैं, ठीक है। पहले आप इसकी परिभाषा लिख लो एक नॉर्मल वे में समझने के लिए कि सहायक अंग क्या है, सहायक श्वसन अंग, ठीक है। अब जैसा कि आपको पता है कल हमने इसको लिस्ट आउट कर लिया था कि कौन-कौन से अंग सहायक अंग हैं और कौन मौलिक या मुख्य अंग हैं, ठीक है। तो हम नंबर ए हेडिंग बात करते हैं सबसे पहले नासा मार्ग जिसको नेजल पाथ बोलते हैं, नासा मार्ग जिसको क्या बोलते हैं, नेजल पाथ बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो नासा मार्ग है ये पहला अंग होता है जो श्वसन तंत्र में भाग लेता है, ठीक है। श्वसन तंत्र के जो अंग होते हैं उनमें सबसे पहला जो भाग है या वो अंग है वो कौन सा है, नासा मार्ग, जिसको हम नेजल पाथ या पासेज बोल के चलते हैं, ठीक है। तो पहले इसमें नोट कीजिए क्या होता है, फिर इसको हम डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो पहले आप लिखते चलिए, बाह्य नासा छिद्र नासा मार्ग में खुलते हैं। दोनों नासा मार्ग नासापट द्वारा पृथक रहते हैं। नासा मार्ग का अग्रभाग उपास्थि का तथा पश्च भाग अस्थियों का बना होता है। नेक्स्ट पॉइंट, नासा मार्ग में टर्बाइनल अस्थियों का टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, नासा मार्ग में रोम युक्त उपकला होती है जिसे घ्राण उपकला या सिनिडेरियन कला कहते हैं। पहले यहाँ तक आप नोट कीजिए, फिर उसके बाद हम और लिखते हैं। या फिर ऐसा कीजिए, देखो आप यहाँ तक नोट करो, ये वाली बात तो हमने नोट कर ली, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इसको मिटाकर मैं और आगे की लाइन यहाँ पे लिख देता हूँ। सिनिडियर कला कहते हैं ना। नेक्स्ट पॉइंट, इसकी उपकला में गंध संवेदी कोशिका होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट क्या नोट करके आप लिखो, सिनिडेरियन कला में राइनो विषाणु के संक्रमण के कारण, राइनो विषाणु के संक्रमण के कारण सूजन आ जाती है, जिससे श्लेष्मा का स्रावण होता है, इसे जुकाम कहते हैं। यहाँ तक आप क्लियर नोट कीजिए ना, फिर इसको समझने की बात करते हैं। नोट कीजिए पहले आप।
कर लिया नोट, ठीक है। चलिए भाई, तो ये थ्योरी आपने कंप्लीट लिख ली। अब एक बार इसको ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है। हमारी जो बात चल रही है वो पहले ऑर्गन्स पे चल रही है, जिसको हम बोलते हैं नासा मार्ग, ठीक है भाई। नासा मार्ग ये होते हैं, नासा मार्ग आप सभी जानते हैं, ठीक है। होता क्या है कि बाह्य नासा छिद्र, ये बाह्य नासा छिद्र हैं जो अंडाकार आकृति के होते हैं, केवल छिद्रों को हम बाह्य नासा छिद्र बोलते हैं ना। तो बाह्य नासा छिद्र नासा मार्ग में खुलते हैं। ये अंदर जो कैविटी सी हमको दिखाई देती है ये नासा मार्ग है, है ना। तो दो बाह्य नासा छिद्र होंगे जो हमारे कहाँ खुलेंगे, नासा मार्ग में, ठीक है। नेक्स्ट, दोनों जो नासा मार्ग हैं, देखो आपको मैं बताऊं, ये दो नासा मार्ग हैं और ये इस, इस संरचना के द्वारा, देखो ये वाली, इसको बोलते हैं हम नासा पट। ये वाली संरचना दिखाई दे रही है आपको, इसको क्या बोलते हैं, नासा पट बोलते हैं, ठीक है। तो याद रखो इस चीज़ को कि दोनों नासा मार्ग नासा पट के द्वारा पृथक रहते हैं। बताओ रहते नहीं रहते, है ना। नेक्स्ट, नासा मार्ग का अग्रभाग, देखो ये वाला, जिस बात को ध्यान समझो, ये दो भाग हैं इसके, एक तो ये वाला पार्ट है जिसको आप ऐसे हिला सकते हैं और एक ये वाला पार्ट है जिसको आप नहीं हिला सकते, ठीक है। तो नासा मार्ग का जो ये अग्रभाग होता है जो कि लचीला सा होता है, वो बना होता है उपास्थि का। किसका बना हुआ होता है, उपास्थि का। और जो पीछे का भाग है, देखो ये वाला, ये जो पीछे का भाग है वो किसका बना हुआ होता है, अस्थियों का बना हुआ होता है। किसका बना हुआ होता है, अस्थियों का बना हुआ होता है। ये लाइन आपको यहां तक क्लियर है? देखो एक बार मैं समझाऊं, दो नासा छिद्र ये हैं अंडाकार जो नासा मार्ग में जाके ओपन हो रहे हैं। नासा मार्ग जो है नासा पट के द्वारा पृथक है, ठीक है। और ये जो नासा मार्ग है उसका अग्रभाग उपास्थि का बना हुआ है, जबकि पिछला भाग अस्थियों का बना हुआ है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, ये जो नासा मार्ग होता है इसमें टर्बाइनल अस्थियों का, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी जब इस नासा मार्ग के कार्य के बारे में बात करेंगे तब मैं आप इसको इसकी कार्य बताऊंगा, इनका क्या कार्य होता है ना। आप अभी इतना याद रखो कि जो नासा मार्ग होते हैं उसमें टर्बाइनल अस्थियों का टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होता है।
टर्बाइनल अस्थियों का क्या होता है? टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होता है। क्लियर? अभी जो नासा मार्ग है, ये जो नासा मार्ग है, नेक्स्ट पॉइंट में जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो नासा मार्ग है इसमें रोम युक्त एक परत होती है, उपकला परत, एक लेयर, और उस लेयर को हम घ्राण उपकला, घ्राण का मतलब होता है गंध, गंध मतलब स्मेल वगैरह, उसको सूंघने के लिए, तो जिसे घ्राण उपकला या सिनीडेरियन कला कहते हैं। आप इसको अंडरलाइन करते हुए चलना, ठीक है। नासा, एक गर्मी बहुत है आज थोड़ी है ना, चलो कोई बात नहीं। नासा मार्ग में रोम युक्त उपकला होती है जिसे घ्राण उपकला या सिनीडेरियन कला कहते हैं, है ना। अब नोट में मैंने क्या पॉइंट लिखा है, ये तो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सभी जानते हैं। नोट में मैंने, मैंने एक विशेष पॉइंट लिखाया है, वो क्या विशेष पॉइंट लिखा है वो देखो कि जो सिनीडेरियन कला होती है, मतलब ये जो घ्राण उपकला होती है ये वाली, इस सिनीडेरियन कला में एक वायरस होता है जिसको हम राइनो वायरस कहते हैं, राइनो विषाणु। अंडरलाइन करना इसको भी आप। यदि इस सिनीडेरियन कला में राइनो विषाणु का संक्रमण हो जाए, किसका संक्रमण हो जाए? राइनो विषाणु का संक्रमण हो जाए, तो इस परत पर सूजन आ जाती है। किस कारण आई इस परत पर सूजन? राइनो वायरस के संक्रमण के कारण। और जब इस परत पर सूजन आ जाती है तो ये ज़्यादा मात्रा में श्लेष्मा का स्रावण करती है। अब एक देसी भाषा में मैं आपको श्लेष्मा बताऊं, पहली बात तो श्लेष्मा को इंग्लिश में म्यूकस कहा जाता है, ठीक है, और ये म्यूकोसा नाम की परत से स्रावित होता है। जो हमारी नाक से एक लिक्विड पदार्थ बाहर निकलता है वही हमारी म्यूकोस, आ, म्यूकस होती है, उसी के जैसी होती है हमारी म्यूकस। जो नाक के अंदर से लिक्विड बाहर निकलता है ना, वह भी एक प्रकार का म्यूकस है। समझ में आ गई बात? तो वही होता है श्लेष्मा, ठीक है भाई। हाँ, आपने देखा होगा, तो इसे हम क्या बोलते हैं? जुकाम बोलते हैं, या उसको देसी भाषा में सामान्य ठंड कहते हैं, कॉमन कोल्ड के नाम से भी उसको जानते हैं, सामान्य सर्दी कहते हैं ना, सर्दी लग गई है तुझे, मतलब कब कहते हैं? जब उसको जुकाम हो जाए तो कह देते हैं तुझे सर्दी लग गई है। तो एक सिंपल सी बात होती है कि एक विषाणु होता है राइनो, वो हमारी इस नाक की सिनीडेरियन या घ्राण उपकला पर संक्रमण कर देता है।
जिससे इस परत में सूजन आ जाती है और सूजन आने के कारण वो ज़्यादा मात्रा में श्लेष्मा का स्रावण करती है और लगातार जो म्यूकस है वो नाक के माध्यम से बाहर निकलता रहता है और उसी को हम क्या नाम दे देते हैं, जुकाम नाम दे देते हैं। एम आई क्लियर? ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? अच्छा, तो ये नासा मार्ग की बात आपको यहाँ तक समझ में आ गई जो मैंने पॉइंट लिखा है, है ना। ये श्वसन अंग का, आ, ये श्वसन की का, श्वसन तंत्र की संरचना में भाग लेने वाला पहला ऑर्गन्स है। तो नासा मार्ग के बारे में जो भी आपको मुख्य मुख्य पॉइंट थे वो मैंने आपको यहाँ पे नोट करा दिए और हर पॉइंट मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। कोई दिक्कत इसमें? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सारी बातें आपको समझ में आ गई कौन सी चीज़ कहाँ पे होती है। देखो मैं इसलिए हर पॉइंट को बिल्कुल प्रैक्टिकली बताता हूँ, ठीक है, हर चीज़ को। चलिए नेक्स्ट अब बात करते हैं इसके कार्यों की। ये तो नासा मार्ग हो ही गया, इसकी हमने संरचना देख ली कि आखिर इसमें क्या-क्या होता है। अब हम नेक्स्ट इसी में बात करते हैं, आप हेडिंग लगाइए नासा मार्ग के कार्य, कि जो नासा मार्ग है इसके कार्य क्या होते हैं। तो पहला कार्य, टर्बाइनल अस्थियों के घुमावदार रास्ते के कारण बाहर की वायु इसमें जाते समय नम हो जाती है। सेकंड, इसमें उपस्थित श्लेष्मा व रोम धूल के कण और क्या है, हाँ धूल के कण, गंदगी, कोई भी प्रकार के मतलब कण हो, ठीक है, जीवाणु आदि को अंदर जाने से रोकते हैं। ठीक है, तो ये दो पॉइंट आप नोट कीजिए नासा मार्ग के कार्य के बारे में।
ठीक है, <clears throat> नोट कर लिया आराम से। ये दो कार्य हैं नासा मार्ग के, नोट कीजिए इनको पहले आप। चलिए अब समझते हैं ना। देखो नासा मार्ग जो है वो हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट काम करता है वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट कि जो हमने बात की थी कि हमारे नासा मार्ग में टर्बाइनल अस्थियों का एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होता है, ठीक है। तो वो जो रास्ता होता है ना वो घुमावदार होता है, बिल्कुल इस प्रकार होता है, ऐसे मान लीजिए ना ऐसे। तो इस घुमावदार रास्ते होने से हमें क्या फ़ायदा है भाई, एक बात समझो। बाहर की जो वायु होती है, जब मतलब मान लीजिए गर्मी का मौसम है तो बाहर की जो वायु है वो बताओ गर्म होगी कि नहीं होगी? होगी ना गर्म। और हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो तो 37 डिग्री सेल्सियस रहता है हमेशा ही। हम समतापी प्राणी हैं। देखो दो प्रकार के प्राणी होते हैं, एक होते हैं समतापी, एक होते हैं विषमतापी, है ना। समतापी का क्या मतलब है? समान ताप वाले। विषमतापी का क्या मतलब है? असमान ताप वाले। इनका अर्थ क्या हुआ कि ऐसे प्राणी जो हमेशा अपने बॉडी टेम्परेचर को बराबर रखते हैं, चाहे वायुमंडल का, बाहर के वातावरण का कितना भी टेम्परेचर हो। जैसे गर्मियों के समय में मान लीजिए वातावरण का टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस है, तो भी हमारा जो टेम्परेचर है वो 37 डिग्री सेल्सियस रहेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम समतापी प्राणी हैं। लेकिन कुछ प्राणी, जैसे मैं बात करूं मेढक है, सर्प है, ठीक है, ये होते हैं विषमतापी प्राणी। जितना वातावरण का टेम्परेचर होता है उतना ही इनकी बॉडी का टेम्परेचर हो जाता है। मछली वगैरह है ना ये। तो अब ये दो बात समझ में आई, ये एक्स्ट्रा नॉलेज है आपको, बात छिड़ गई है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। देखो दो प्रकार के प्राणी हैं, एक तो है समतापी और एक है विषमतापी। समतापी को हम, समतापी वो होते हैं जो अपने शरीर के टेम्परेचर को हमेशा समान बनाकर रखते हैं, लेकिन विषमतापी वो होते हैं जो अपने शरीर के टेम्परेचर को वातावरण के अनुसार बना लेते हैं। जितना वातावरण का टेम्परेचर होता है उतना ही उनका टेम्परेचर हो जाता है। यदि वातावरण का 50 डिग्री सेल्सियस है तो उनका भी 50 डिग्री सेल्सियस ही हो जाएगा। लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ बता दूं कि यदि वातावरण का टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस है तो उस टेम्परेचर पर जो विषमतापी प्राणी होते हैं वो बच नहीं पाएंगे। समझ रहे मेरी बात को? फिर आप सोचेंगे सर ये वो बच नहीं पाएंगे तो फिर वो क्या करेंगे? तो भाई हर के लिए क्या होता है, सुरक्षा करने के प्रकृति ने सभी के लिए अनुकूलताएं दी हैं। जैसे हम अपनी बात बताएं कि हम अपने शरीर के टेम्परेचर को किस प्रकार समान बना के रखते हैं। देखो भाई, मान लीजिए गर्मियों का समय है, बाहर का टेम्परेचर है 45 डिग्री सेल्सियस, तो उस समय क्या होता है, हमें पसीना आने लग जाते हैं, आते हैं ना। तो उस पसीनों की वजह से जैसे ही पसीना बाहर निकलता है, जो हवा होती है वो हमें थोड़ा ठंड का एहसास कराती है और हमारे टेम्परेचर को थोड़ा डाउन कर देती है। ठीक है, तो गर्मियों के समय में तो हम पसीने को निकाल कर अपने शरीर को रेगुलेट करते हैं। सर्दियों के समय क्या होता है, सर्दियों के समय बाहर का जो टेम्परेचर है वो कम होता है और हमारे शरीर का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, होता है ना। शरीर का टेम्परेचर तो ज़्यादा होता है, न्यू मानो, देखिए बाहर का जो वातावरण का जो टेम्परेचर है वो कम है, लेकिन हमारा टेम्परेचर 37 डिग्री हमें बना के रखना है, जबकि वातावरण का तो ये मान लीजिए 28, 21, 22 के करीब होता है। फिर हम कैसे 37 टेम्परेचर बनाएं अपनी बॉडी के अंदर, तो मैं आपको बता दूं, सर्दियों के समय हम कपकपाने लगते हैं, तो कपकपी होना एक प्रकार का एक्सरसाइज मानी जाती है, व्यायाम। और उस एक्सरसाइज करने के कारण, मतलब ऑटोमेटिक होता है ये शरीर में, कपकपी होने से हमारे शरीर एक्सरसाइज करता है और जिससे हमारा जो टेम्परेचर है वो अपने आप इंक्रीज हो जाता है और 37 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार हम सर्दियों में और गर्मियों में अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। कैसे? गर्मियों में पसीना निकालकर, सर्दियों में कपकपी या कोई एक्सरसाइज करके। ठीक है, ये बेसिक नॉलेज है, इसलिए आप इसको समझें। लेकिन कुछ प्राणी, जैसे मैं आज एक बात करता हूँ मेंढक की, एक मेंढक का हम एग्जाम्पल लेते हैं। आपने देखा होगा कि जो मेंढक होते हैं न तो कभी गर्मियों में दिखाई देते हैं और न ही कभी सर्दियों में दिखाई देते हैं, है ना। ये हमेशा बरसात ऋतु में दिखाई देते हैं। मेंढक है, सर्प है, है जो भी है।
सही कह रहा हूं मैं। मेढक को आप कभी भी सर्दियों में या ज़्यादा गर्मियों में नहीं देख पाएंगे, ठीक है। वो एक अलग बात है, कई बार कुछ मेढक बाहर रह जाते हैं या कोई बाहर निकल आता है कोई कारणवश, ठीक है, लेकिन रेयर चांसेज होते हैं, आप जानते हैं। मैं बताऊं ये क्या करते हैं। मान लीजिए सर्दियों का समय है, तो बाहर का जो टेम्परेचर है वो बहुत कम है, मान लीजिए पंद्रह, चौदह, तेरह इतना है, है ना। तो उस समय क्या होता है कि ये जो मेढक हैं वो ज़मीन के अंदर छिपे रहते हैं और एक कंडीशन में चले जाते हैं। उस कंडीशन का नाम है शीत निष्क्रियता और इंग्लिश में बोला जाता है हाइबरनेशन। बहुत इंपॉर्टेंट ये क्रिया है, शीत निष्क्रियता, और एक होती है ग्रीष्म निष्क्रियता, ठीक है। ध्यान से समझो, शीत का क्या मतलब है? सर्दी, निष्क्रियता का मतलब निष्क्रिय होना। तो मैं आपको बता दूं कि जो मेढक होते हैं, जब बहुत ज़्यादा सर्दी होती है तो वो एक निष्क्रिय अवस्था में आ जाते हैं और लंबी नींद लेते हैं, एज लाइक भालू, जो हमारा पोलर बियर होता है, ध्रुवीय भालू जो होते हैं, आपने सुना भी होगा कि भालू छः महीने सोता है, छः महीने जागता है। ये बिल्कुल राइट बात है। क्यों? क्योंकि ध्रुवीय प्रदेशों में बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, होती है ना, हमेशा बर्फ़ रहती है, लेकिन सर्दियों के समय तो भाई बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है। तो जो भालू होता है, भालू, वो छः महीने लंबी नींद लेता है, न खाता है, न पीता है, न ही बाहर निकलता है। ये बिल्कुल राइट कह रहा हूँ मैं। सेम कंडीशन हमारे मेढक की होती है कि सर्दियों के समय वो अंदर छिप जाता है और एक लंबी नींद लेता है चार पाँच महीने। उस कंडीशन को हम नाम देते हैं शीत निष्क्रियता या हाइबरनेशन, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि ये विषमतापी हैं, यदि ये बाहर आ गए तो इनके शरीर का टेम्परेचर वातावरण के टेम्परेचर के अनुसार हो जाएगा और इनका रक्त जम जाएगा और इनकी मृत्यु हो जाएगी। इसके बचने के लिए ये क्या करते हैं, जमीन के अंदर जाकर निष्क्रिय हो जाते हैं, बिल्कुल कुछ क्रिया नहीं करते, केवल। अब आप सोचेंगे जब ये खाते पीते नहीं हैं तो ये कैसे जिंदे रहते हैं, तो मैं आपको बताऊं कि इनकी बॉडी के अंदर जो फैट होता है, वसा, उस वसा से ये अपनी ऊर्जा की प्राप्ति करते रहते हैं। देखो सभी में अनुकूलता है, तो प्रकृति ने इनमें भी अनुकूलता दी है बचने के लिए, ठीक है भाई। हाँ, तो ये शीत निष्क्रियता, एक बात मैं आपको बता दूं, आ, आपने एक मूवी देखी होगी क्रिस थ्री, सभी ने देखी है क्रिस थ्री मूवी, है ना।
अच्छा, क्रिस थ्री मूवी में आप एक पॉइंट को जरूर ध्यान से देखना। अब आप देखना, अब तक तो आपने नहीं देखा होगा कि एक जो प्राणी सा होता है जिसकी जीभ होती है, है ना, काल नाम का जो विलन होता है वो मेढक का एक क्लोन बनाता है, आदमी वाला बनाता है। और वो मेढक क्या है, क्योंकि मेढक की विशेषता होती है वो जीभ से अपना शिकार करता है, करता है ना। तो वो जीभ वाला जो है उसको वो बांध कर ले आते हैं ना, लेबोरेटरी में ले आते हैं ना, है ना, आपको याद है ना। अब एक बात समझो, जब उसको वो एक बॉक्स में रखते हैं, शीशे वाले बॉक्स में रखते हैं, तो वो जो है कोई भी क्रिया नहीं करता। तब वो वहाँ बातचीत होती है कि ये सर कोई भी रिएक्ट नहीं कर रहा है, लेकिन इसकी सांसें चल रही हैं, ये रिएक्ट कोई नहीं कर रहा, लेकिन ये जिंदा कैसे है। तब वो बताता है, वो ये कहता है कि यह एक मेढक का क्लोन है, अर्थात ये एक विशिष्ट जीव है, ये व्यक्ति नहीं है, ये विशिष्ट जीव है और ये हाइबरनेशन में चला गया है। आप उस पॉइंट को दोबारा समझना, देख लेना आप, वो यही कंडीशन बोलता है, यही लाइन बोलता है कि ये हाइबरनेशन में चला गया है। तो भाई वो मेढक था, वो जो बॉक्स था ना उसमें कोल्ड, कोल्ड स्पेस था, मतलब कोल्ड, कोल्ड स्पेस वाला बॉक्स था वो, ठीक है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड थी। तो ठंड को देखते ही वो तो अपने नेचर के हिसाब से कहाँ चला गया, हाइबरनेशन में चला गया, ठीक है। तो उस कंडीशन को बोलते हैं हम शीत निष्क्रियता, है ना। सेम उसी प्रकार की एक कंडीशन हमारी एक मछलियाँ होती हैं, क्या होती हैं, मछलियाँ। उन मछलियों में भी एक कंडीशन पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं ग्रीष्म निष्क्रियता। क्या बोलते हैं भाई, ग्रीष्म निष्क्रियता। अब क्या है ग्रीष्म निष्क्रियता वो भी समझो, अभी हम कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये पॉइंट हैं एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आ गए तो उनको समझ के ही छोड़ेंगे ना, बिल्कुल। क्योंकि मेरी आदत है जब भी कोई बीच में अच्छा सा पॉइंट आ जाता है तो मैं उसको समझाए बिना नहीं रहता, मतलब नॉलेज दिए बिना, समझ रहे हैं। एक्स्ट्रा नॉलेज आपको जितनी मिले वो आपके लिए बहुत बेटर होती है। तो अब आपको यहाँ और अलग से प्रकार के कुछ शब्द देखने को मिले ना आज, कुछ अजीबो गरीब घटनाएं, है ना। तो ग्रीष्म निष्क्रियता क्या होती है, देखो बहुत ज़्यादा गर्मियों के समय पे जो हमारे पानी का टेम्परेचर है वो भी ज़्यादा हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। समा तालाब नहर जो भी है, पोखर तालाब, इनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा कि नहीं होगा, बहुत ज़्यादा गर्मियों के समय। यदि पानी गर्म है तो उसमें रहने वाली मछलियाँ भी अपने टेम्परेचर को उसी हिसाब से बढ़ा लेंगी, जिनसे उनकी मृत्यु हो सकती है।
तो इससे बचने के लिए जो मछलियां हैं वो गर्मियों के समय में नीचे गहराई में चली जाती हैं ठंड वाले स्थान में और अपने टेम्परेचर को बना के रखती हैं। समझ में आ गई बात? तो उसे बोलते हैं ग्रीष्म निष्क्रियता। ठीक है, तो ये कंडीशन थी शीत निष्क्रियता और ग्रीष्म निष्क्रियता की। ठीक है, अब आ जाइए अपने टॉपिक पे। तो देखो, बाहर की जो वायु है वो है गर्म, और गर्म वायु यदि हमारे अंदर जाती है तो कोई भी नुकसान हमें हो सकता है, है ना। तो इसीलिए क्या होता है कि जब ये वायु इन घुमावदार रास्तों से चलकर जाएगी, और यहाँ पे तो भाई श्लेष्मा है, है कि नहीं, तो श्लेष्मा के कारण ये वायु बताइए नम हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी, अर्थात हमारे बॉडी के टेम्परेचर के अनुसार हो जाएगी और आराम से अंदर पहुंचेगी। ठीक है, तो एक तो ये फायदा है नासा मार्ग का। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट काम कि इस नासा मार्ग में श्लेष्मा, आ, इस नासा मार्ग में देखो बाल होते हैं और श्लेष्मा होती है, तो बाल और श्लेष्मा के माध्यम से जो भी बाहर से कोई धूल के कण, हवा के कण, जो भी किसी भी प्रकार की गंदगी या कोई बैक्टीरिया वायरस अंदर जाता है तो वो श्लेष्मा और बालों से चिपक जाता है और शरीर के अंदर नहीं पहुंच पाता। ठीक है, तो ये भाई हमारा काम था किसका, नासा मार्ग का। आपको समझ में आ गया? ठीक है, चलिए अब दूसरा जो है वो यहाँ पे वैसे तो है ग्रसनी, लेकिन हम यहाँ ग्रसनी की बात नहीं करेंगे क्योंकि ग्रसनी हमने पाचन तंत्र में पढ़ ली और वो बिल्कुल डिट्टो पढ़नी है। जैसे जैसे पाचन तंत्र में हमने ग्रसनी की बात की थी ना, वही बात यहाँ पे करनी है, तो आप वहीं से उसको पढ़ लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। नेक्स्ट लिखिए स्वरयंत्र कंठ, जिसको लैरिंग्स बोल के चलते हैं। नेक्स्ट है स्वर यंत्र, है ना, लिखो यह ध्वनि उत्पादक यंत्र है जो नौ उपास्थियों से मिलकर नौ उपास्थियों से मिलकर बना होता है। इसमें स्वर रज्जु होते हैं जो अंदर की वायु के माध्यम से कंपित होकर ध्वनि उत्पन्न करते हैं। ठीक है, नोट कीजिए स्वर यंत्र को। ठीक है, स्वर यंत्र देखिए भाई क्या होता है स्वर यंत्र। ये जो आज जो कंठ है इसको हम स्वर यंत्र बोलते हैं, और आप जानते ही हैं कि यह एक ध्वनि उत्पादक यंत्र है जो साउंड प्रोड्यूस करता है। जो हम बोल रहे हैं, ये जो ध्वनि आ रही है कहाँ से बन के आ रही है? कंठ से बन के आ रही है। कैसे बनती है कंठ से, अब इसकी डिटेल मैं आपको कभी और बताऊंगा, इसकी पूरी क्रियाविधि। लेकिन जो अंदर की जो वायु होती है उस वायु से हमारे जो स्वर रज्जु होते हैं वो कंपित होते हैं, और उन कंपन होने की वजह से ही किसका निर्माण होता है? ध्वनि का निर्माण होता है। ठीक है, हाँ, तो नेक्स्ट ये है, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट है श्वास नली, जिसको ट्रेकिया बोला जाता है, है ना। श्वास नली लिखो, यह बारह सेमी लंबी नली है। इसमें सी आकार के, चलो कोई बात नहीं, छोटे-छोटे बच्चे थे, है ना, हाँ मैं बोल रहा था वो रिपीट कर रहे हैं ना, देख रहे हैं, चलो कोई बात नहीं ना। आइए टॉपिक पे आइए। इसमें सी आकार के अपूर्ण छल्ले होते हैं जो श्वास नली को चिपकने से रोकते हैं। ठीक है, हाँ, यही हमारे मोस्ट पॉइंट है श्वास नली में। दो पॉइंट हमें यहाँ पे लिखने हैं। देखिए भाई, श्वास नली, अब नेक्स्ट जो अंग है वो है श्वास नली। जब इसका एक डायग्राम बनाएंगे ना तब आपको और क्लियर समझ में आ जाएगा। श्वास नली को हम ट्रेकिया बोलते हैं। ये 12 सेंटीमीटर लंबी एक नली होती है और इस नली पर इंपॉर्टेंट ये बात होती है जो आपको याद रखनी है कि इसमें सी आकार के अपूर्ण छल्ले होते हैं। जैसे ये कोई श्वास नली है, ये वाली है ना, तो इस पे ना बिल्कुल ऐसे छल्ले होते हैं, देखो इस प्रकार के अपूर्ण, ये पीछे की तरफ कंप्लीट नहीं होते केवल, है ना, इस आकार के इस पे छल्ले होते हैं। तो ये जो सी आकार के अपूर्ण छल्ले होते हैं, अच्छा एक बात और मैं भूल गया, यहाँ पे आप नोट करना, एक बात लिख लो ना, ये छल्ले उपास्थि के बने होते हैं। ठीक है, हाँ, जो हमारी श्वास नली होती है उसकी लंबाई कितनी होती है, 12 सेंटीमीटर, और इस पे सी आकार के आधे छल्ले होते हैं, मतलब पूरे कंप्लीट नहीं होते, और वो किसके बने हुए होते हैं, उपास्थि के। अब इनका काम क्या है, इनका एक बहुत महत्वपूर्ण काम है कि कई बार जब वायु की अनुपस्थिति हो जाए बहुत कम समय के लिए, तो उस समय में ये हमारी श्वास नली को चिपकने या पिचकने से रोकने का कार्य करते हैं। कौन? सी आकार के उपास्थि के छल्ले। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट है इसमें श्वसनी, जिसको बोलते हैं ब्रोंकाई। तो लिखो नेक्स्ट, फटाफट लिखो, श्वास नली आगे चलकर दो भागों में बट जाती है जिन्हें श्वसनी कहते हैं। ये फेफड़ों में जाती है। ठीक है, नोट कर लो इस बात को भाई।
श्वसनी, देखो श्वास नली आपको समझ में आ गई। अब जो ये श्वास नली होती है वो आगे चलकर दो भागों में डिवाइड हो जाती है इस प्रकार शाखानुमा, जिनको हम क्या बोलते हैं, श्वसनी बोलते हैं। और ये जो श्वसनी होती है वो कहाँ जाती हैं, दाएँ फेफड़े और बाएँ फेफड़े में, ठीक है। तो ये थे हमारे सहायक अंग। अब हमारे मौलिक अंग, कल जो है, कल की हमारी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। क्यों? क्योंकि हम उसमें अपने फेफड़ों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे लंग्स क्या होते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं। तो आज हम केवल इतनी ही बात करेंगे जिसमें हमने सहायक अंग पढ़े, और कल हमारे श्वसन तंत्र की जो संरचना है वो फेफड़ों के साथ कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। बाकी बातें करेंगे अब कल।